Hello hello student, welcome to FriendsPreparation YouTube channel. इस चैनल पर मैं लेके आता हूं आपके लिए रोजाना एजुकेशनल वीडियो। आज की इस वीडियो में हम लोग डिस्कस करेंगे आपके प्रॉब्लम को, जो कि आप प्रॉब्लम फेस करते हो जब किसी क्वेश्चन को सॉल्व करते हो। तो जो भी आपके डाउट्स हैं, जो भी आप अपने एग्जाम से रिलेटेड जो भी कुछ पूछना चाहते हो बच्चों, तो वो पूछ सकते हो, ठीक है। तो क्वेश्चन टाइप कर लो फटाफट, और क्वेश्चन टाइप करने के बाद मैं आपको उसका सोल्यूशन प्रोवाइड करूँगा, ठीक है। तो फटाफट क्वेश्चन टाइप करो, क्वेश्चन टाइप करो बच्चों, ताकि भी आपके जो क्वेश्चंस हैं उसको मैं ले सकूं और यहाँ पे सॉल्व कर सकूं, ठीक है। तो फटाफट क्वेश्चन टाइप करो लाइव चैट में, क्वेश्चन टाइप करो बच्चों, क्वेश्चन टाइप करो बच्चों। आई होप स्क्रीन दिखाई दे रही होगी। जो भी आपके डाउट हैं, जो भी क्वेश्चन है, जो भी पूछना चाह रहे हो बच्चों, क्वेश्चन टाइप करो। जो भी कुछ पूछना चाह रहे हो बच्चों, क्वेश्चन टाइप करो। मुझे लगता है स्क्रीन दिखाई दे रही होगी, ठीक है। चलो अब क्वेश्चन टाइप करो ताकि भी मैं क्लास स्टार्ट कर सकूं बच्चों। क्लास स्टार्ट हो गई आप लोगों की वैसे, जो भी डाउट है उसे पूछो। अभी तक किसी भी बच्चे ने कोई क्वेश्चन टाइप नहीं किया है। अच्छा, एक क्वेश्चन आ गया। Is it possible from the triangle by three the line segment of the following length? देखो अब आपके आपने यहाँ पे ना, देखो यहाँ पे मुझे दे रखा है, डायमेंशन दे रखा है, थ्री डिफरेंट डिफरेंट साइड के डायमेंशन दे रखे हैं, और पूछ रहे हो क्या सर ये पॉसिबल है कि ये ट्राइंगल फॉर्म कर सकते हैं। देखो इसको चेक करने का सबसे आसान तरीका ये होता है, जैसे सबसे पहले मैं क्या करता हूँ कि जो भी आपने डायमेंशन दे रखे बच्चे, तो वो डायमेंशन पहले नोट कर लेता हूँ, ठीक है। तो जैसे कि आपने ये डायमेंशन दे रखा है कि जैसे मैं सपोज कर लेता हूँ एक ट्राइंगल है हमारे पास ए बी सी सपोज, ठीक है। आ, एक ट्राइंगल में मान लेता हूँ हमारे पास कोई भी एक ट्राइंगल है ए बी सी है, ठीक है। ऐसे ही मैंने एक एग्जांपल एक रफ डायग्राम ले लिया हमने, ठीक है। ये ए बी और सी, और इसमें हमारे पास थ्री साइड है, ए बी बी सी और सी ए, ये थ्री डायग्राम हमारे पास है, थ्री साइड्स हमारे पास है। और इनकी जो अगर इसकी अगर वैल्यू की बात करें तो वैल्यू आपने दिया है सर इस फर्स्ट की वैल्यू एट सेंटीमीटर है, ठीक है बच्चों। ये डायग्राम जो है रफ डायग्राम है, ठीक है, एक्यूरेट डायग्राम नहीं है, ये आपको समझाने के लिए यूज कर रहा हूँ। सेकंड हमारे पास है, सेकंड हमारे पास है फाइव, नेक्स्ट हमारे पास है, उसके बाद नेक्स्ट हमारे पास है फिफ्टीन, ठीक है। ये तीन हमारे पास लेंथ आपने दे दिया कि सर ये है, और उसके बाद कह रहा sir is it possible from a triangle by three line segment the following length, इस लेंथ का ये पॉसिबल है या नहीं है। तो देखो इसके लिए आपने क्या करना होगा कि जो सबसे बड़ी लेंथ है, इस बड़ी लेंथ यहाँ पे आपको जो दिखाई दे रही है वो दिखाई दे रही है फिफ्टीन सेंटीमीटर। तो इस फिफ्टीन सेंटीमीटर लेंथ को सबसे पहले ड्रॉ कर लो, <coughs> ठीक है। तो इसे अगर ड्रॉ करने ड्रॉ करने लग गया मैं तो कुछ इस टाइप से, एक मिनट, एक स्केल की हमें जरूरत पड़ेगी, ठीक है। तो 15 सेंटीमीटर ऐसा करो, एक लाइन एक लाइन सेगमेंट ड्रॉ कर लो। सबसे पहला काम हमारा क्या होगा कि एक 15 सेंटीमीटर लेंथ के एक लाइन सेगमेंट ड्रॉ करेंगे, जो कि मैं आपकी <coughs> ये स्क्रीन पे भी मैं अभी ड्रॉ करने वाला हूं, ठीक है। तो जैसे सपोज कर लो भाई ये स्केल है आपके पास, स्केल या रूलर जो भी आप कहते हो उसे, ठीक है। ये लिया और मैंने इसे 15 सेंटीमीटर तक इसे ड्रॉ कर दिया, ठीक है। तो देखो यहाँ पे अगर ध्यान से देखोगे ये आपके पास, थोड़ा जूम कर देता हूँ, जूम इन कर देता हूँ थोड़ा सा। तो देखो ये ये वाला पोर्शन देखो, ये मैंने यहाँ पे क्या किया, ये जीरो यहाँ से स्टार्ट किया और ये 15 सेंटीमीटर यहाँ से एंड कर दिया, ठीक है। तो ये मैंने इसे एक कह सकते हो कि लाइन सेगमेंट ड्रॉ कर लिया 15 सेंटीमीटर, यानी कि जो सबसे हायर वैल्यू है, हायर वैल्यू को मैंने क्या किया कि भी ड्रॉ कर लिया इसके अंदर। अच्छा, उसके बाद जैसे आपने कहा कि सर ये ड्रॉ हो गया हमारा, ये जो प्रॉपर जो पोर्शन था इसे हमने ड्रॉ कर लिया, ठीक है। अच्छा, उसके बाद क्या करेंगे, नेक्स्ट जो नेक्स्ट हमारे पास डायमेंशन है, नेक्स्ट हमारे पास जो लेंथ है, उस लेंथ का हम इसे ड्रॉ कर लेंगे, ठीक है। तो मैं इसे अब ऐसा करता हूँ, इसे रिमूव करता हूँ। ये हमारे पास जो लाइन सेगमेंट है, ये लाइन सेगमेंट हमारे पास आ चुका है, ठीक है। अब मैं इसे रिमूव कर देता हूँ। ये भाई ये जो हमारे पास था, एक मिनट, ठीक है। अच्छा, उसके बाद नेक्स्ट हमें क्या चाहिए होगा, ये जब आप लोगों ने इसे सॉल्व कर लिया, यानी कि ए ए सी ए ड्रॉ कर लिया, सी ए का मतलब यहाँ पे ये है कि जो लाइन सेगमेंट है आपके पास, ये आपने ड्रॉ कर लिया। उसके बाद नेक्स्ट जो है ये एट सेंटीमीटर इसे लेके करेंगे आप, ठीक है। और इसे लेने के लिए हमें क्या करेंगे, इस स्केल को मैं हटा देता हूँ यहाँ से, और उसके बाद जो कंपास होता है, कंपास यानी कि इस रूलर को यूज कर, रूलर को हटा देता हूँ और कंपास यूज करके मैं क्या करूंगा कि इसे जो जिसमें एट सेंटीमीटर है तो एट सेंटीमीटर मुझे इसकी जरूरत पड़ेगी, ताकि भी बहुत ईजिली हम लोग उसे ड्रॉ कर सके। एक मिनट, कंपास ना, अब ये एक मिनट, एट सेंटीमीटर की मुझे ज़रूरत है, ठीक है। एट सेंटीमीटर का मतलब ये है, आ, एक मिनट, तो यहाँ से मैं इसे क्या करता हूँ, एट सेंटीमीटर लेंथ ले लेता हूँ इसकी, ठीक है। ये इसको हटा देते हैं और ये कंपास में ऐसा करता हूँ, एट सेंटीमीटर इसकी लेंथ ले लेता हूँ। तो ये कुछ इस टाइप से आ जाएगा, यहाँ पे लिया इसे, ठीक है। और एट से अभी इसकी जो लेंथ है आ, देखो ये आपको यहाँ दिख रहा होगा, ये टेन सेंटीमीटर ले रखा है मैंने भी, अभी मैं एट सेंटीमीटर लेता हूँ। ये एट पॉइंट सिक्स, एट पॉइंट टू और ये एट पॉइंट वन, ठीक है, ये आ गया। अब ये एग्जैक्टली एट पॉइंट है, ठीक है। तो सबसे पहले मैंने क्या किया था कि सबसे पहले मैंने ये ए बी ड्रॉ किया था, इस पॉइंट का नाम ए रख लेता हूँ, इस पॉइंट का नाम बी रख लेता हूँ, ठीक है। उसके बाद जो एट सेंटीमीटर, एट सेंटीमीटर हमारे पास है, एट सेंटीमीटर, ये मैंने इसकी जो डायमेंशन है बच्चों, ये डायमेंशन मैंने ले लिया। और ये इसके बाद अच्छा बी के साथ अगर मैं बात करूं तो फाइव सेंटीमीटर है, ए के साथ मैं अगर बात करूं तो ऐसा कर लेता हूं भाई, इसका जो नाम है थोड़ा नाम में चेंजेस कर देता हूं, ठीक है। तो ताकि जो हमारे पास जो आ, जो डायमेंशन जो हमें ड्रॉ करनी है, जो ट्राइंगल ड्रॉ करनी है, उसे मैं ड्रॉ कर सकूं। तो ये मान लेता हूँ बी पॉइंट है, ये ए पॉइंट है, ये इसलिए ताकि हमने जो एट सेंटीमीटर का जो ये कंपास ओपन किया है इसे मैं ड्रॉ कर सकूँ, ठीक है, ठीक है। उसके लिए तो मैं इसे क्या करूँगा, ये यूज़ कर रहा हूँ, एक मिनट, एट सेंटीमीटर ना, अब ये देखो ये हो गया अप्रोक्सीमेटली एट सेंटीमीटर हो गया हमारे पास। अच्छा, अब इसे मैंने ऐसे करके बस ये कट कर लिया ताकि एक कर्व आ जाए मेरे पास, ठीक है। ये कर्व मैंने ले लिया और ये जो कर्व है बच्चों ये एट सेंटीमीटर का कर्व है, और उसके अलावा एक कर्व और ले लेता हूँ जो कि फाइव सेंटीमीटर का होगा। तो फाइव सेंटीमीटर के लिए मुझे क्या करना होगा कि भाई इसकी जो ये लेंथ है बच्चों, यहाँ ले गया इसे और इसे यहाँ से फाइव सेंटीमीटर, तो फाइव सेंटीमीटर डायमेंशन देख लेते हैं। ये हो गया आपके पास सेवन पॉइंट ये फाइव, हाँ ठीक है, ये आ गया हमारे पास। अब इसको हम लोग यहाँ से क्या करेंगे, एक कर्व लगा लेंगे ताकि हमारे पास अगर इंटरसेक्टिंग पॉइंट अगर हमारे पास आ जाए, ठीक है, तो हमारे पास रिजल्ट होगा। जैसे ये मैंने जो लिया है ये मैंने फाइव सेंटीमीटर के अकॉर्डिंग लिया हुआ है, अच्छा, और ये जो आप देख रहे हो ये आपके पास कितने 8 सेंटीमीटर के अकॉर्डिंग है, ठीक है। तो अगर मैं ये बात करूं बच्चों की ये पॉसिबल है या नहीं है, तो देखो मैक्सिमम टू मैक्सिमम जो इसका जो पॉइंट आ रहा है आपके पास, ये जो पॉइंट आ रहा है 5 सेंटीमीटर का, वो यहीं तक आएगा, 5 सेंटीमीटर वाला, ठीक है। और अगर मैं 8 सेंटीमीटर की बात करूं, ये आपका ज्यादा से ज्यादा इसे इंक्रीज करोगे तो इसके आसपास यानी इधर जाएगा, तो यानी कि ये दोनों पॉइंट जो है इंटरसेक्ट नहीं हो रहे हैं। अगर ये इंटरसेक्ट हो जाते हैं हमारे पास, यानी कि आप ये कह सकते हो कि भी सबसे पहले ए बी ड्रॉ कर लिया, ए बी ड्रॉ करने के बाद आप कंपास ओपन करोगे और उसके बाद जो नेक्स्ट है यानी 8 सेंटीमीटर, तो 8 सेंटीमीटर ऐसे हो सकता है या फिर ऐसे भी हो सकता है, ऐसे भी हो सकता है, या मैक्सिमम टू मैक्सिमम इस तरह से आप ड्रॉ कर सकते हो। लेकिन ये जो दोनों जो पॉइंट है, ये 8 सेंटीमीटर और इधर ये आपके पास जो 5 सेंटीमीटर, ये दोनों इंटरसेप्ट नहीं कर रहे हैं। इंटरसेप्ट का मतलब है दोनों कहीं पे भी कट नहीं कर रहे हैं। अगर ऐसा होता कि भाई आपने ये लाइन सेगमेंट ड्रॉ किया और यहां से आपने कर्व लगाया कुछ इस टाइप से, और इधर से सेकंड भी कर्व लगाते, आपके पास एक इंटरसेक्टिंग पॉइंट आ जाता, तो इस इंटरसेक्टिंग पॉइंट से मैं एक ट्रायंगल ड्रॉ कर सकता था, बट यहाँ पे इंटरसेक्टिंग पॉइंट हमारे पास नहीं आ रहा। तो जब इंटरसेक्टिंग पॉइंट आपके पास नहीं आएगा तो आप ये कह सकते हो कि ए बी जो कि आपके पास 8 सेंटीमीटर, बी सी जो कि आपके पास 5 सेंटीमीटर और सी ए जो कि आपके पास 15 सेंटीमीटर, एक ये एक ट्राइंगल फॉर्म नहीं कर पाएंगे, जस्ट because ये तीनों जो डायमेंशन आपके पास है इनके पास इंटरसेक्टिंग पॉइंट हमारे पास नहीं आ पा रहा है, ठीक है। तो I hope clear हो गया होगा इस क्वेश्चन में क्या करना है। चलो अब नेक्स्ट क्वेश्चन जिस बच्चे का है पूछो, नेक्स्ट क्वेश्चन टाइप करो बच्चे, नेक्स्ट क्वेश्चन टाइप करो। ये I hope clear हो गया होगा, इसमें आपको बस ये चेक करना था इंटरसेक्शन पॉइंट निकालने के लिए, ठीक है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन जिसका भी है पूछो, नेक्स्ट क्वेश्चन पूछो भाई। I hope मेरी आवाज आ रही होगी। जो भी नेक्स्ट क्वेश्चन किसी को कुछ पूछना है तो वो पूछ सकता है। हेलो, या कोई डाउट नहीं है तो फिर क्लास ओवर कर दें, अगर किसी की कोई डाउट नहीं है। एक क्वेश्चन था जो क्वेश्चन मैं सॉल्व कर चुका हूं, और इसके अलावा अगर किसी बच्चे का कोई डाउट नहीं है तो फिर, फिर हम ये क्लास को ओवर कर सकते हैं यहीं पे ही। कोई डाउट नहीं है अभी रिप्लाई करो, अगर डाउट है तो इसे कंटिन्यू करेंगे क्लास को आगे फर्दर। अगर किसी का डाउट ही नहीं है, कुछ पूछना ही नहीं है, तो फिर क्लास ओवर करते हैं, ठीक है बच्चों। कमेंट करो, मैं वेट कर रहा हूं, आप लोगों के क्वेश्चन का वेट कर रहा हूं कि भाई और कोई क्वेश्चन है और किसी को डाउट है तो पूछ सकते हैं।
हम्म, कोई रिप्लाई नहीं आ रहा है, आ, शायद आ, कोई डाउट नहीं है। ठीक है बच्चों, जब कोई डाउट ही नहीं है तो मैं इस LIVE CLASS को ओवर करता हूँ। मेरे पास कोई क्वेश्चन नहीं आ रहा है। हाँ गुड मॉर्निंग, ठीक है, लेकिन भाई जो क्वेश्चन पूछ रहे हो पूछना है बच्चों वो टाइप करो। अगर क्वेश्चन टाइप नहीं करोगे तो मैं ये मान के चलूंगा कि भाई आप लोगों के पास कोई डाउट नहीं है, कुछ नहीं पूछना। अच्छा ठीक है, एक क्वेश्चन और आ गया, चलो ठीक है, क्वेश्चन जल्दी टाइप करो भाई, अगर क्वेश्चन देर से टाइप करोगे तो मैं ये मान के चलूंगा कि भाई आप लोगों को सारी चीज़ें आती हैं, पूछने वाली कोई बात ही नहीं है। अच्छा एक नेक्स्ट क्वेश्चन आ गया हमारे पास, तो उस क्वेश्चन को देखते हैं क्वेश्चन में क्या पूछा जा रहा है। तो क्वेश्चन कुछ इस तरह से है कि Arbaaz plans to tile his kitchen floor with green square tiles. Each side of the tile is 10 centimeter. His kitchen is 220 centimeter in length and 180 centimeter in breadth. How many tiles will he need it? यानी कि हमें इसमें क्या करना है, number of tile find out करना है। तो इस क्वेश्चन में जैसे जो जो इन्फॉर्मेशन हमें गिवन है पहले उसे लिख लेते हैं। तो हमारे पास जो टाइल है बच्चों, टाइल के बारे में आपके पास इंफॉर्मेशन गिवन है। टाइल के बारे में बोल रहे हो ये टाइल के जो डायमेंशन गिवन है वो एक स्क्वायर शेप में है, ठीक है। तो टाइल जो हमारा है वो स्क्वायर शेप में है। अच्छा, और स्क्वायर शेप यानी कि कुछ इस टाइप से आप कह सकते हो, कुछ ये इस शेप में है, एक रफ डायग्राम है। और इसका जो साइड है आपके पास, साइड गिवन है कि ये 10 सेंटीमीटर है, ठीक है। उसके बाद जिस फ्लोर पे यानी कि जो किचन है उसका किचन के बारे में डायमेंशन गिवन है कि भाई वो रेक्टेंगल शेप लगभग लगभग है और उसका डायमेंशन आपको गिवन है। उसके डायमेंशन के बारे में बोला जा रहा है कि अगर इसकी लेंथ की बात करें, ठीक है, अगर मैं एक स्क्वायर जैसा लग रहा है बट एग्जैक्टली ये रेक्टेंगल है, इसकी लेंथ की बात करें तो लेंथ आपने यहाँ पे दे रखा है 220 सेंटीमीटर। अच्छा, बी यानी कि ब्रेथ की अगर बात करें तो इसकी वैल्यू हमारे पास दे रखा है 180 सेंटीमीटर, ठीक है। यानी कि किचन के अगर लेंथ एंड ब्रेथ की बात करें, एल मीन्स यहाँ पे लेंथ है, ठीक है। अच्छा, जिसकी वैल्यू हमारे पास 180 सेंटीमीटर है। अच्छा, उसके बाद अगर बी की बात करें तो बी की वैल्यू यानी बी का मतलब यहाँ पे क्या है, ब्रेथ की बात करें तो इसकी वैल्यू हमारे पास, एक मिनट एक मिनट थोड़ा सा करेक्शन करूंगा, यहाँ पे जो लेंथ की वैल्यू है बच्चों, लेंथ की वैल्यू थोड़ा चेंज कर देता हूँ। लेंथ की वैल्यू हमारे पास 220 है, ठीक है। बी की वैल्यू जो है 180 सेंटीमीटर है। और हमें जो फाइंड आउट करना है कि नंबर ऑफ टाइल्स कितनी जरूरत पड़ेगी इस फ्लोर को फिट करने के लिए, नंबर ऑफ टाइल की जो वैल्यू है ये फाइंड आउट करना है। यानी कि अगर मैं बात करूं कि इस तरह से टाइल अगर लगाना स्टार्ट करें तो इस तरह से इस किचन फ्लोर में कितने टाइल लग जाएंगे, इसके नंबर हमें कैलकुलेट करने हैं। लेकिन ये जब कैलकुलेट कर सकते हो बच्चों, उस सबसे पहले तो आपको इस स्क्वायर जो है आपके पास इसका एरिया फाइंड आउट करना होगा। उसके बाद आपको ये जो किचन फ्लोर है, ठीक है, ये जो फ्लोर है इसका एरिया फाइंड आउट करना होगा। उसके बाद ही क्वेश्चन को सॉल्व कर सकते हो। तो सॉल्यूशन में क्या करोगे, सबसे पहले क्या करोगे, ये जो टाइल है टाइल का एरिया फाइंड आउट कर लोगे। यानी कि आपको जो कैलकुलेट करना है एरिया ऑफ टाइल कैलकुलेट करना है सबसे पहले। और ये जो टाइल है कौन सा शेप है, स्क्वायर शेप में। तो स्क्वायर की अगर बात करें, एरिया की अगर बात करें तो वो हमारे पास क्या होता है, साइड मल्टीप्लाई बाय साइड। जब हम साइड को साइड से ही मल्टीप्लाई करते हैं तो हमारे पास रिजल्ट आ जाता है। तो साइड हमारे पास क्या है, 10 सेंटीमीटर है। तो मैं 10 को 10 से मल्टीप्लाई करूंगा, मेरे पास रिजल्ट क्या आएगा, 100 आ जाएगा।
तो मैं इसे लिख सकता हूँ 100 सेंटीमीटर स्क्वायर लिख सकता हूँ, ठीक है। तो I hope यहां तक क्लियर हो गया होगा, इस तरह से इसे यहां तक लिख सकते हैं। उसके बाद नेक्स्ट अगर बात करें आगे, आगे हमें चाहिए होगा इस फ्लोर का एरिया चाहिए होगा, इस फ्लोर का कितना एरिया आ रहा है, ठीक है। तो मैं यहाँ पे लिख लेता हूँ एरिया, ठीक है। जैसे क्वेश्चन में आपने बोला है कि area, area of, area of kitchen floor की अगर बात करें, ठीक है, एरिया ऑफ किचन फ्लोर, तो ये एक डायमेंशन जो आपके पास बन के आ रहा है बच्चों, ये डायमेंशन आपके पास रेक्टेंगल बन के आ रहा है। याद रखने के लिए ब्रैकेट में एक बार रेक्टेंगल लिख सकते हो कि रेक्टेंगल बन के आ रहा है। और रेक्टेंगल का एरिया जब हम निकालना होता है हमें तो एल इंटू बी होता है। एल मीन्स यहाँ पे लेंथ है, बी इंटू बी मीन्स यहाँ पे ब्रेथ है। अब इन दोनों की अगर वैल्यू की बात करें तो 220 मल्टीप्लाई बाय 180 हो जाएगा, ठीक है। तो ये छोटी सी कैलकुलेशन है, फटाफट 220 को 180 से मल्टीप्लाई करो और बताओ भी क्या रिजल्ट आ रहा है, ठीक है। 220 को 180 से मल्टीप्लाई करना है बच्चों, और इस लाइव चैट में आपको रिप्लाई करना है कि जो आपकी जो वैल्यू आ रही है, वैल्यू क्या आ रही है ये मुझे बताओ, ठीक है। तो I hope सब बच्चे देख रहे हैं और बहुत ज़्यादा मुश्किल कैलकुलेशन नहीं है, तो फटाफट रिप्लाई करो तो किस तरह से इसे सॉल्व कर सकते हो। 220 को मल्टीप्लाई करो 180 से, बताओ रिजल्ट क्या आ रहा है, ठीक है। मैं आपके Comment Box में आपके रिप्लाई का वेट कर रहा हूं, जल्दी से रिप्लाई करो बच्चों। ये छोटी मोटी कैलकुलेशन तो करनी पड़ेगी ना, चलो फटाफट रिप्लाई करो। क्या रिप्लाई, क्या आंसर आ रहा है? अभी तक किसी भी बच्चे ने कैलकुलेट मल्टीप्लीकेशन नहीं किया है, तो जल्दी से करो भी और बताओ दोनों को मल्टीप्लाई करके क्या आ रहा है। अच्छा, एक बच्चे ने कर दिया है, आ, वो कह रहा है सर इसका जो आंसर आएगा वो कितना आएगा? आ, एक मिनट, एक बच्चे ने रिप्लाई कर दिया हमें, अच्छा 39,600 आ रहा है, ठीक है। एक ने, बाकी बच्चे भी रिप्लाई करो, क्या ये आंसर सही है गलत है, जो भी है बच्चों रिप्लाई करो फटाफट। बाकी लोग भी रिप्लाई करो भी क्या रिजल्ट आ रहा है इसका मल्टीप्लीकेशन करने के बाद। सिर्फ ये 220 को 180 से मल्टीप्लाई करो। अच्छा, दो बच्चों ने कर दिया सर ये, अच्छा ठीक है, मैं देख लेता हूँ कि जो आपने ये जो मल्टीप्लीकेशन किया है सही है गलत है, ठीक है। ये दो बच्चों ने किया है और इन दोनों का जो आंसर है, अब मतलब कहने का आंसर का मतलब है सिर्फ यहाँ मल्टीप्लीकेशन की मैं बात कर रहा हूँ, तो ये बिल्कुल ठीक है। यानी कि मैं ऐसे लिख सकता हूँ कि किचन फ्लोर की अगर बात करें, किचन फ्लोर का, तो उसका एरिया हमारे पास कितना आ गया, 39,600 सेंटीमीटर स्क्वायर, ठीक है। अभी क्वेश्चन पूरा सॉल्व नहीं हुआ है बच्चों, अभी आपने क्या किया, ये जो स्क्वायर टाइल जो है हमारे पास है, ठीक है, इसका आपने एरिया कैलकुलेट कर लिया। उसके बाद नेक्स्ट आपने क्या किया कि ये जो किचन फ्लोर जो है, फ्लोर का एरिया जो भी है उसे भी कैलकुलेट कर लिया, ठीक है। अब हमें निकालना होगा कि नंबर ऑफ टाइल निकालना होगा, तो नंबर ऑफ टाइल के लिए क्या करूंगा, मैं यहां लिखूंगा कि नंबर ऑफ टाइल्स नीडेड, ठीक है, जो हमें एक्चुअली जो निकालना है उसके लिए हमें क्या करना होगा, जो एरिया ऑफ किचन फ्लोर है, एरिया ऑफ किचन फ्लोर है, फ्लोर, उसे क्या करोगे, डिवाइड कर दोगे area of area of tile से, ठीक है, जो टाइल का एरिया निकाला था उसे डिवाइड कर लोगे। तो अगर मैं फ्लोर की बात करूं तो फ्लोर का एरिया जब हम लोगों ने कैलकुलेट किया था बच्चों, वो हमारे पास आया था 39,600 आया था। अच्छा, जब हम लोगों ने टाइल का एरिया कैलकुलेट, देखो ये इसकी मैं बात कर रहा हूं, देखो ये हमारे पास इस फ्लोर का एरिया आ गया और ये किचन का, किचन में जो टाइल लगने वाला उस टाइल का एरिया आ गया, तो इससे इसको डिवाइड कर देंगे, ठीक है। तो बहुत ईजिली से इसे डिवाइड कर सकते हैं, टफ नहीं है इसमें कुछ भी। तो जब इसे डिवाइड करोगे बच्चों, यानी कि 100 से डिवाइड करोगे तो सिंपली जीरो जीरो है, इसे कट कर दोगे, ये जीरो ये जीरो कैंसिल, तो हमारे पास आंसर क्या आएगा, 396 हो गया। It means ये है कि हमें 396 टाइल्स की हमें जरूरत पड़ने वाली है, ठीक है। तो आंसर क्या हो गया, 396। तो I hope clear हो गया होगा, और क्वेश्चन क्लियर हो गया बच्चों तो रिप्लाई करो कि हाँ सर हुआ नहीं हुआ या कुछ भी है तो रिप्लाई करो। क्वेश्चन समझ में आया तो यस लिखो, अगर नहीं आया तो नो भी लिख सकते हो, ठीक है। फटाफट एक बार कमेंट में लिख दो, फिर मैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ मूव करूंगा। एक बार रिप्लाई करो क्लियर हुआ या नहीं हुआ। अगर क्लियर हुआ है तो यस लिख दो, अगर क्लियर नहीं हुआ है तो नो भी लिख सकते हो, या जिस स्टेप में प्रॉब्लम आ रही है वो स्टेप बता सकते हो, सर यहाँ पे हमें क्लियर नहीं हुआ है। अच्छा, एक बच्चे ने बता दिया कि सर हमें क्लियर हो गया, ठीक है। और बच्चे बताओ भी क्लियर हुआ या नहीं हुआ, रिप्लाई करो, फटाफट रिप्लाई करो भी, कमेंट नहीं आ रहा है मेरे पास भी, कमेंट करो बच्चे कि क्लियर हुआ या नहीं हुआ। अच्छा यस, ठीक है, दो बच्चे कह रहे हैं सर हमें क्लियर हो गया। अब बाकी लोग क्या है, बाकी का भी अपना स्टेटस बताओ भी, क्लियर हुआ या नहीं है, यस या नो लिखो, या किसी भी स्टेप में क्लियर नहीं हुआ जहां पे भी अटक रहे हो बच्चों वो बता सकते हो सर हमें यहाँ पे नहीं समझ में आ रहा, यहाँ पे हमारी हेल्प करिए, ठीक है, तो उस चीज को मैं हेल्प करूंगा। बाकी भी रिप्लाई करो भी। इस बीच में जो बाकी क्वेश्चन है मैं उन क्वेश्चन की तरफ मूव करता हूँ। तो भी उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास आया था, chord of circle is equal to the radius of the find the angle substituted by the chord on the minor arc. बच्चों इसका एक डायग्राम दिखाना पड़ेगा, वीरेंद्र नेगी ने क्वेश्चन टाइप किया। बच्चे बिना डायग्राम के क्वेश्चन को सॉल्व करना थोड़ा मुश्किल है, तो आप लोग क्या करो, जिस टाइप के जिस टाइप के जो क्वेश्चन होते हैं जिसमें डायग्राम की हमें जरूरत पड़ती है, ठीक है, उसके लिए आप मेरा Telegram ग्रुप ज्वाइन कर सकते हो। मुझे वहां पे क्या कर सकते हो आप लोग, ये जो डायग्राम है ये मुझे पहले शेयर कर सकते हो, क्योंकि यहाँ पे चैट बॉक्स में तो डायग्राम शेयर करना थोड़ा पॉसिबल नहीं है। तो डायग्राम वाले क्वेश्चन में जहाँ पे डायग्राम की जरूरत पड़ती है बच्चे, वहाँ डायग्राम आपको शेयर करना पड़ेगा। तो इस वजह से मैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ मूव कर रहा हूँ बच्चे। नेक्स्ट है, a company sale of 1 litre of water for rupees rupees 12, a shopkeeper buys 240 litre of water, how much how much does he pay. तो वो कितना पे करता है, आपके पास 1 लीटर वाटर का कॉस्ट गिवन है और आपसे 240 लीटर ऑफ वाटर का कॉस्ट पूछा जा रहा है। बहुत आसान क्वेश्चन है, बहुत इजीली आप इसे कर सकते हो, कोई ज़्यादा मुश्किल होनी नहीं चाहिए। तो जैसे क्वेश्चन में इंफॉर्मेशन गिवन है उसके अगर अकॉर्डिंग अगर मैं बात करूं तो सबसे पहले आपने मुझे दे रखा है कॉस्ट ऑफ 1 लीटर ऑफ वाटर, ठीक है, कितना है? तो भाई आप लोगों ने बताया सर इसका जो कॉस्ट है वो रुपीज, एक मिनट एक मिनट, इसका है रुपीज ट्वेल्व है, ठीक है भाई। भाई इसमें कैलकुलेशन करनी पड़ेगी तो थोड़ा तो रेडी हो जाओ और मुझे Comment Box में रिप्लाई भी करना। अच्छा, और क्वांटिटी की अगर बात करें, क्वांटिटी की अगर बात करें बच्चों कि कितनी क्वांटिटी पानी की हमें जरूरत, कितना वो सेल करता है वो आपको दे रखा है। क्वांटिटी की अगर बात करें 240 लीटर, ठीक है, और हमें कॉस्ट भी इसी का निकालना है, ठीक है। तो भाई इस कॉस्ट के लिए क्या करोगे, यानी कि जब इसका सोल्यूशन करोगे तो जो आपके पास वन लीटर का कॉस्ट गिवन है ट्वेल्व रुपीज, और आपको कितने का निकालना है, टू हंड्रेड फोर्टी का निकालना है। बहुत ईजी सा कैलकुलेशन है, सब लोग कर सकते हैं। तो भाई मल्टीप्लीकेशन आपको करना होगा, कैसे करना है वो मैं बता देता हूं। तो इसमें लिखोगे कॉस्ट, एक minute, cost of 240 litre of water, ठीक है, इज इक्वल टू, देखो अब आपके पास अगर मैं बात करूं बच्चों तो वो cost of one litre, one litre का कॉस्ट जो भी है उसे मल्टीप्लाई करोगे क्वांटिटी से। अब क्वांटिटी आपके पास जो है बच्चों वो कितना है, 240 है, तो यानी कि आप यहाँ पे जो 12 है, 12 को और 240 को दोनों को आपस में मल्टीप्लाई कर लो, आपके पास रिजल्ट आ जाएगा, ठीक है। तो भाई फटाफट इस 240 को मल्टीप्लाई कर लो 12 से, और फिर जो भी रिजल्ट आ रहा है यही आपका आंसर आने वाला है। तो ये जो डैश है जहां पे आपको ये मल्टीप्लीकेशन करना है, फटाफट मल्टीप्लीकेशन करो और रिजल्ट बताओ बच्चों क्या आ रहा है, ठीक है। तो जल्दी से कैलकुलेशन करो भी, मल्टीप्लीकेशन करो 240 को 12 से और बताओ रिजल्ट क्या आ रहा है। मैं वेट कर रहा हूं आपके इस कमेंट कमेंट में, Comment Box में आपके वेट कर रहा हूं कि भाई आप लोग क्या आंसर टाइप करते हो। अच्छा, एक बच्चे ने कहा सर हमने मल्टीप्लाई कर भी लिया, एक बच्चे ने, वेरी गुड, देख लेते हैं भाई इसका आंसर सही है नहीं है। बाकी बच्चे आ, बताओ भी कमेंट करके क्या इसका आंसर सही है या गलत है। एक बच्चे ने तो कर लिया सॉल्व, बहुत ईजी सा कैलकुलेशन है बच्चों, इसमें ट्वेल्व से मल्टीप्लाई करना है और कुछ नहीं। एक बच्चे ने सात के साथ वाला क्वेश्चन भी कर रखा है, ठीक है। ठीक है, तो जल्दी से बच्चे बताओ अपने बच्चे कैसे Telegram ग्रुप ज्वाइन करना है, इसका भी एक लिंक मैंने दे रखा है आप लोगों को, एक वीडियो बना रखी है, आप उसे देख लो, मेरे चैनल पे मिल जाएगा। और उसके बाद आप कैसे ज्वाइन करना है इसका लिंक डिस्क्रिप्शन में क्लिक करके ज्वाइन कर सकते हो। अच्छा ठीक है, इसका मतलब ये है कि भाई ये जो टू थाउजेंड एट हंड्रेड एटी जो आपके पास जो रिजल्ट आ रहा है बच्चों, ये जो कॉस्ट आ रहा है ये बिल्कुल करेक्ट है। यानी कि जो आप लोग बता रहे हो कि सर इन दोनों को जो मल्टीप्लाई किया है तो हमारे पास जो फाइनल आंसर आ रहा है रुपीज टू थाउजेंड एट हंड्रेड एटी जो आ रहा है, ये क्या हो गया, आ, ये कह सकते हो 240 लीटर का कॉस्ट आ गया, ठीक है। तो ये हमारा ये क्वेश्चन भी सॉल्व हो गया। अच्छा, अब मैं नेक्स्ट को मूव करता हूं। एक बार बता दो बच्चों क्वेश्चन क्लियर हुआ या नहीं हुआ। जिस बच्चे को क्वेश्चन क्लियर हो गया है वो बच्चे एक बार यस लिख दो, और जिनको नहीं समझ में आ रहा है, कहीं प्रॉब्लम आ रही है, जिस स्टेप में प्रॉब्लम आ रही है बच्चों मेंशन करो यहाँ Comment Box में कि सर हमें यहाँ पे प्रॉब्लम आ रही है, हमें यहाँ पे समझ में नहीं आ रहा, ठीक है, एक बार मेंशन करो।
ठीक है, जल्दी से टाइप करो बच्चे कि, कि ये आंसर सही है या गलत है, भाई समझ में आपको आया नहीं आया, आपके आंसर अगर डिफरेंट आ रहा है, अलग आ रहा है, it means कि कहीं ना कहीं आ, कोई ना कोई प्रॉब्लम है, समझ में नहीं आया होगा। ठीक है, आ, कोई कमेंट नहीं आया भाई, क्लियर हुआ है? अच्छा, एक बच्चे ने कहा ये सर क्लियर हो गया, ठीक है ठीक है, फिर मैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ मूव कर लेता हूँ। तो नेक्स्ट क्वेश्चन जैसे इसके बाद मैं देखूँ, उसके बाद हमारे पास एक क्वेश्चन और आया है, in in right angle triangle, एक राइट एंगल ट्राइंगल जिसमें 90 डिग्री का एंगल कह सकते हो, one angle is measuring 35 degree, find each find each of the remaining triangle, remaining angle, two remaining angle जो है उसके बारे में पूछा जा रहा है। एक आपके पास राइट एंगल ट्राइंगल है, राइट एंगल ट्राइंगल का मतलब क्या होता है बच्चों, पहले उसका कॉन्सेप्ट आपको यहाँ समझना होगा कि राइट एंगल ट्राइंगल आपके पास गिवन है और उसमें बोला जा रहा है कि one angle is 35 degree Celsius degree है आपके पास, बाकी जो रिमेनिंग है उसको जो भी वैल्यू है उसे फाइंड आउट करो। तो देखो जो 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 इन्फॉर्मेशन क्वेश्चन में दे रखी है उसके अकॉर्डिंग चलते हैं। तो सबसे पहले आपसे बोला गया एक राइट एंगल ट्राइंगल, तो कॉन्सेप्ट समझो कि राइट एंगल ट्राइंगल होता क्या है। राइट एंगल ट्राइंगल का मतलब ये होता है one angle is 90 degree, right angle, ठीक है, टर्म जो होता है ना राइट एंगल, ठीक है, राइट का राइट या रॉन्ग वाला नहीं है अभी मैथ्स में। अगर राइट एंगल की अगर बात की जाए आपके पास तो राइट एंगल मीन्स होता है और angle having a 90 degree angle, कोई भी एंगल मान लो अगर उसकी वैल्यू आपके पास 90 डिग्री आ रही है बच्चों, उसको राइट एंगल ट्राइंगल बोलते हैं। ऐसे जो लिखते हैं कुछ लोग इस तरह भी लिखते हैं, सपोज कर लो एंगल ए है, ठीक है, तो उसकी जो वैल्यू होगी हमारे पास 90 डिग्री हो जाएगी। जैसे इसी की बात कर लेते हैं, मैंने यहाँ इसका नाम ए रख लिया, इस पॉइंट का नाम बी रख लिया और इसका नाम सी रख लिया। तो ये जो आपके पास ये जो आपके पास ए की वैल्यू है बच्चों, इस ए की वैल्यू के बारे में आपसे बोला जा रहा है कि ये राइट एंगल है। राइट एंगल का मतलब ये कि इसकी वैल्यू आपके पास 90 डिग्री है और जिस भी ट्राइंगल के जिस भी ट्राइंगल के अंदर वन एंगल 90 डिग्री का हो जाता है तो उस ट्राइंगल को आप बोल सकते हो, जैसे हम सिंपली जब भी ट्राइंगल बोल रहे हैं, इस ट्राइंगल को हम लोग बोल सकते हैं कि राइट एंगल ट्राइंगल, ठीक है। राइट एंगल ट्राइंगल बोलने का मतलब सिर्फ इतना ही है कि भाई इसमें एक ट्राइंगल आपके पास 90 डिग्री, एक एंगल आपके पास 90 डिग्री का आ रहा है, ठीक है, एंगल 90 डिग्री का। अच्छा, इसके अलावा आपने ये भी बताया कि सर इसमें एक जो एंगल है, आइदर it may be B भी हो सकता है और सी भी हो सकता है, इसमें से एक जो आपके पास है उसके पास जो वैल्यू वैल्यू है वो 35 डिग्री की है, ये भी है, यानी कि वन एंगल is 90 degree. और सेकंड एंगल की अगर बात करें बच्चों, सेकंड एंगल वो आपको गिवन है कि ये आपके पास 35 डिग्री है, सपोज कर लेता हूं वो बी एंगल है और इसकी वैल्यू आपके पास क्या है 35 डिग्री, ये आपके पास 90 डिग्री है, ये 35 डिग्री है, और आपसे बोला जा रहा है जो रिमेनिंग है वो फाइंड आउट करो। तो देखो इस क्वेश्चन को सॉल्व करने का सबसे आसान तरीका ये है कि आपने क्या करना है, लेट करना है थ्री एंगल, ठीक है। जैसे फर्स्ट एंगल की बात कर लेता हूं मैं कि फर्स्ट एंगल आपके पास, फर्स्ट एंगल का मतलब है एंगल ए की बात कर रहा हूं, इसकी वैल्यू आपके पास क्या हो गया 90 डिग्री हो गया। उसके बाद अगर सेकंड एंगल की बात करूं, ठीक है, फर्स्ट एंगल, ठीक है, सेकंड एंगल की बात करूं यानी कि एंगल बी की अगर बात करूं, ये हमारे पास 35 डिग्री है, ठीक है, ये गिवन है हमारे पास, ये दोनों चीजें हमें क्वेश्चन से ही पता लग रही है। थर्ड जो है हमारे पास, ये हमें फाइंड आउट करना है कि थर्ड एंगल की हमारे पास वैल्यू कितनी होने वाली है। तो सबसे तरीका ये है बच्चों कि एक ट्राइंगल में एक प्रॉपर्टी होती है कि sum of all angle is 90 degree. इस प्रॉपर्टी को हम लोग यूज करते हैं। याद रखना कि भाई ट्राइंगल के अंदर थ्री एंगल्स होते हैं, उनका जो सम होता है, यानी कि लिख सकता हूं sum of all angles in triangle, ठीक है, इसकी जो वैल्यू आपके पास होगी वो होती है 180 डिग्री होती है बच्चों। और इस चीज को यूज करके आप इस क्वेश्चन को सॉल्व कर सकते हैं। यानी कि ये जो प्रॉपर्टी है आपके पास कि तीनों एंगल की अगर वैल्यू की बात करें, यानी कि उनका जो अगर मैं सम कर दूं, टोटल कर दूं बच्चों, तो टोटल करके जो इसकी जो वैल्यू आ जाएगी हमारे पास वो कितनी आएगी, 180 डिग्री आएगी। यानी कि इसका मतलब ये हुआ, इस स्टेटमेंट का मतलब ये हो रहा है बच्चों यहाँ पे कि भी अगर मैं इस क्वेश्चन के अकॉर्डिंग बात करूं, यानी कि आपके पास जो एंगल ए है, एंगल बी है और इसके अलावा जो एंगल सी है, इन तीनों की जो वैल्यू होगी अगर इन तीनों को प्लस करेंगे 180 डिग्री आएगी। और आपके पास ऑलरेडी, मैं अगर कहूं कि ऑलरेडी आपके पास एंगल ए की वैल्यू है और एंगल बी की भी वैल्यू है, सी की आपको फाइंड आउट करनी है, तो क्या करेंगे, ए और बी की वैल्यू को पुट करेंगे और सी को फाइंड आउट करेंगे। कैसे, जरा ध्यान से देखो, मैं सॉल्व कर रहा हूं। तो ए की वैल्यू हमारे पास 90 डिग्री है तो मैंने ये लिख दिया 90 डिग्री। बी की वैल्यू हमारे पास अगर बात करें बच्चों 35 डिग्री, तो मैंने ये लिख दिया 35 डिग्री। अच्छा, सी की हमें नहीं पता, ये कैलकुलेट करनी है, इसे एज इट इज रहने देता हूं, ठीक है। ये किसके इक्वल हो गया, 180 के इक्वल हो गया। अब नेक्स्ट स्टेप में क्या करूंगा, इन दोनों को प्लस कर लेता हूं। तो भाई जब 90 को और फटाफट करो तो कैलकुलेशन भाई बहुत ईजी सा है, 90 को और 35 को प्लस करेंगे तो क्या वैल्यू आएगी बच्चों बताओ जल्दी से। 90 को और 35 को प्लस करोगे तो क्या वैल्यू आएगी, छोटी सी कैलकुलेशन है भाई, जल्दी से बताओ भाई, इतना टाइम नहीं लगना चाहिए, फटाफट बताओ भाई क्या आंसर आएगा। 90 एंड 35 को जब सॉल्व करोगे, इन दोनों को जो वैल्यू को प्लस कर दोगे तो आपके पास क्या रिजल्ट आएगा बच्चों, रिजल्ट बताओ, मैं वेट कर रहा हूँ भाई, जल्दी से बताओ, इतनी बड़ी कैलकुलेशन है नहीं, फटाफट कमेंट करो भाई, इतना टाइम नहीं लगना चाहिए। ये भाई छोटी छोटी कैलकुलेशन आपको आनी चाहिए। जैसे आपको 90 और वन नाइन्टी और 35 को जो प्लस करोगे तो सिंपली कहोगे सर इसका जो रिजल्ट आ जाएगा 125। अच्छा वेरी गुड, एक बच्चे ने कर दिया कि सर, अच्छा दो बच्चों का रिप्लाई आ गया मेरे पास कि 125 सर इसका आंसर आ जाएगा, वेरी गुड। तो 125 आपने इसको प्लस करके निकाल लिया बच्चों, छोटी सी कैलकुलेशन थी। तो यहाँ पे मैं क्या करूंगा, इन दोनों को प्लस करके 125 डिग्री लिख दिया। अच्छा अब हमें सी की वैल्यू फाइंड आउट करनी है, तो इसे तो मैं बच्चों मैं इधर ही रहने दूंगा, और ये जो 125 आपके पास जो प्लस हो रहा था इसके साथ, इसे इसका जो डायरेक्शन चेंज कर दूंगा, यानी कि इसकी जो साइड है वो चेंज कर दूंगा, यानी कि इस 180 के साथ ये मल्टीप्लाई, ये जो ये जो 180 आपके पास इसके साथ ये माइनस हो जाएगा। क्यों? क्योंकि यहाँ प्लस में है और जब भी साइड चेंज करते हैं तो जो साइन होता है वो भी चेंज हो जाता है। यानी कि मैं इसे लिख सकता हूँ angle C is equal to आपके पास हो जाएगा 180 माइनस वन ठीक है, तो 180 में से 125 माइनस करो और बताओ भी क्या रिजल्ट आ रहा है। ठीक है, जल्दी से बताओ भी, 180 में से 125 माइनस करो और बताओ क्या रिजल्ट आ रहा है। यानी कि एक छोटी सी रफ कैलकुलेशन आपको और करनी है, जिसमें आप लोग क्या करोगे, 180 में से 125 माइनस करोगे और अपना आंसर निकाल लोगे। आंसर का मतलब ये कि एंगल सी की जो वैल्यू है, ये जो वैल्यू हमें निकालनी थी बच्चों, इसकी वैल्यू आपके पास आ जाएगी। ठीक है, तो जल्दी से कैलकुलेशन करो, कैलकुलेशन करो और बताओ भी क्या आंसर आ रहा है। माइनस करो, बताओ क्या रिजल्ट आ रहा है बच्चों। वेट कर रहा हूं भाई आपके आंसर का, बहुत ईजी सा है। 180 में से 125 माइनस करो। आ, अभी तक किसी भी बच्चे ने आंसर नहीं दिया है। आ, देखते बार ये भी इतना बड़ा कैलकुलेशन नहीं है बच्चों, सिर्फ सिंपली आपको सब्ट्रैक्शन करना है, माइनस करना है। तो जल्दी से करो और बताओ क्या आ रहा है। टफ है क्या? अच्छा, एक बच्चे ने कर दिया, एक ने कर दिया, सर हमारा आंसर तो 55 आ रहा है। देखते भी अब बाकियों का क्या आंसर आ रहा है कि 55 ही आ रहा है, कुछ और आ रहा है। हाँ भाई, जो जैसे आप लोग बता रहे हो भाई 55 डिग्री आपके पास जो आंसर आ रहा है बच्चों, यही करेक्ट आंसर है। यानी कि मैं इसे कह सकता हूँ कि जब आपने इसे माइनस किया होगा तो यहाँ 55 आ गया, तो एंगल सी की वैल्यू जो मिसिंग है, जिसे मैं फाइंड आउट करनी थी थर्ड एंगल, तो ये आपके पास क्या हो जाएगा, angle C is equal to हो जाएगा आपके पास 90, सॉरी ये कह सकता हूँ मैं, ये जो आपके पास हो जाएगा इसकी वैल्यू 55 हो गया। यानी कि आपने ये तीनों एंगल फाइंड आउट कर लिए। ठीक है, एंगल ए ऑलरेडी आपको पता लग चुका था 90 डिग्री है। एंगल बी की बात करें बच्चों, ये भी आप निकाल चुके थे क्वेश्चन के अकॉर्डिंग 35 हो गया। और एंगल सी जिसके लिए आपने कैलकुलेशन करी वो भी आपके पास आ गया, और इसकी वैल्यू क्या आ गई, 55 डिग्री इसकी वैल्यू आ गई। यानी कि मैं ये कह सकता हूँ जो हमारे जो तीनों एंगल की अगर वैल्यू की बात करूँ तो ये आपके स्क्रीन पर दिख रहा है, ये मैं बॉक्स बना देता हूँ ताकि आपको क्लियर हो जाए कि सर ये आंसर है। अच्छा ठीक है, क्वेश्चन समझ में आया तो यस लिखो, अगर कहीं किसी भी स्टेप में कोई प्रॉब्लम है नहीं समझ में आया बच्चे तो नो भी लिख करके वो स्टेप बता सकते हो, सर हमें यहाँ पे प्रॉब्लम आ रही है। ठीक है, तो जहां पे भी नहीं क्लियर हुआ है फटाफट बताओ बच्चों। आ, इस बीच में मैं नेक्स्ट क्वेश्चन देखता हूँ, और किसी बच्चे ने कोई क्वेश्चन टाइप किया है क्या? तो यहाँ तक तो ठीक है। अच्छा, उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास, sir for geometrical construction give question we have to join. हाँ बच्चे, क्योंकि ना मेरे पास देखो अब क्या होता है कि कुछ क्वेश्चन जो थ्योरेटिकल क्वेश्चन है, जैसे स्टेटमेंट बेस्ड क्वेश्चन है, उसमें तो कोई इशू नहीं है, लेकिन अब जैसे कुछ किसी किसी क्वेश्चन में, मैथ्स के क्वेश्चन में आपके पास डायग्राम भी होगा, जैसे थ्योरम्स वगैरह है क्लास नाइन टेंथ की जो जितनी भी थ्योरम्स वगैरह है, या फिर उसके एप्लीकेशन बेस्ड क्वेश्चन है, तो वो मुझे पता नहीं लग पाएगा तुम क्या पूछना चाह रहे हो। ठीक है, तो जब तक मेरे पास एग्जैक्टली उसका एक तरह से कह रहा हूँ पिक्चर नहीं आएगा मेरे पास, उस डायग्राम नहीं आएगा मेरे पास, क्वेश्चन को मैं सॉल्व नहीं कर पाऊंगा। तो आप लोगों को भी वो शेयर करनी चाहो तो आप Telegram पे शेयर कर सकते हो, Instagram पे भी शेयर कर सकते हो, सबका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। ठीक है, वीडियो के डिस्क्रिप्शन में देखो आपको सारे लिंक मिल जाएंगे, जो जो भी SOCIAL MEDIA आप यूज करते हो, कहीं पे भी आप चाहो तो मुझे ये शेयर कर सकते हो बच्चों, कोई बहुत बड़ा इशू नहीं है।
ठीक है, तो ज्वाइन कर लो और उधर आप मुझे शेयर कर सकते हो कि सर ये हमारी ये प्रॉब्लम है, इसे सॉल्व कर दीजिए, ठीक है, तो मैं वो सॉल्व कर दूंगा। अच्छा, इस बीच फिर मैं नेक्स्ट क्वेश्चन देखता हूँ और किसी बच्चे ने कोई क्वेश्चन टाइप किया है। एक ने कहा सर क्लियर हो गया, दो तीन बच्चे कह रहे हैं क्लियर हो गया। भी अगर किसी को नहीं क्लियर होता है तो शर्म करने की जरूरत नहीं है बच्चों, जिस भी स्टेप में आपको कोई कंफ्यूजन होती है तो आप बोल सकते हो सर वहां से समझा दीजिए हमें, तो मैं एक बार समझा भी दूंगा। अच्छा, अब नेक्स्ट क्वेश्चन आया, find five rational number between three by five and four by five. एक क्वेश्चन आया है जिसमें आपको रैशनल नंबर पूछा जा रहा है कि सर रैशनल नंबर बता दीजिए थ्री बाई फाइव से लेकर के फोर बाई फाइव के बीच में। बहुत अच्छा क्वेश्चन है, बहुत बेसिक क्वेश्चन है बच्चों। अगर आपके बेसिक्स क्लियर हैं तो ये सबसे इजी क्वेश्चन है। अगर बेसिक क्लियर नहीं होगा आपका तो आपको लगेगा सर ये कितना टफ है, क्या पूछा जा रहा है, कुछ समझ में ही नहीं आ रहा है। तो देखो, तो जैसे नंबर है आपके पास, पहले मैं वो नंबर लिख देता हूँ, ठीक है। तो फर्स्ट नंबर आप बच्चे ने मुझे बताया कि सर नंबर जो है वो थ्री बाई फाइव है, ठीक है। मैं नंबर लिख लेता हूँ, नंबर का मतलब मैं नंबर वन लिख लेता हूँ, नंबर टू लिख लेता हूँ। ये मेरे पास नंबर वन है और इसकी वैल्यू जो बच्चे ने बताई है कि सर ये हमारे पास थ्री बाई फाइव है, ठीक है। अच्छा, नेक्स्ट नंबर जो है उस नंबर का नाम रख लेता हूं मैं, नंबर टू रख लेता हूं, ठीक है। और इसकी वैल्यू बच्चे ने बताई कि सर इसकी जो वैल्यू है आ, ये सर है फोर बाई फाइव है, ठीक है। अच्छा, अब कह रहा है सर इन दोनों नंबर के बीच में आप बताइए मुझे कितने नंबर बताइए, आ, ये आपने बोला है सर फाइव रैशनल नंबर, फाइव नंबर निकालना है। और फाइव कैसे होने चाहिए, ये सब के सब रैशनल नंबर होने चाहिए। रैशनल का मतलब है आ, जो नंबर p बाई क्यू की फॉर्म में हो। जैसे यहाँ पे आपने एग्जांपल दे रखा है थ्री बाई फाइव क्या है, p बाई क्यू की फॉर्म में, p की वैल्यू यहाँ पे थ्री है, q की वैल्यू फाइव है। उसी तरह यहाँ पे p की वैल्यू क्या है हमारे पास फोर है और q की वैल्यू हमारे पास क्या है फाइव है। तो रैशनल नंबर्स की फॉर्म में आपको रिजल्ट बताना है, आंसर अपने बताने हैं। और ध्यान रखना रैशनल नंबर में बच्चों जो नीचे वाला जो होता है क्यू, क्यू की वैल्यू कभी भी जीरो नहीं होती, ये आपको ध्यान रखना है। जब भी आप क्वेश्चन सॉल्व करोगे, क्वेश्चन पढ़ोगे, इस चीज बेसिक चीज को आपको ध्यान रखना है। तो देखो इसके लिए मुझे क्या करना होगा, एक नंबर लाइन ड्रॉ करना होगा बच्चों, ताकि आपको ज्यादा क्लियर हो सके कि नंबर लाइन ड्रॉ किए बिना इस क्वेश्चन को सॉल्व करना थोड़ा मुश्किल है, ठीक है। नहीं, ये नहीं करना नहीं होगा, बट आपको समझने के लिए, समझाने के लिए मैं क्या कर रहा हूँ, यहाँ पे एक नंबर लाइन ड्रॉ कर देता हूँ ताकि क्लियर हो जाए। अच्छा, अब देखो ये अगर थ्री बाई फाइव है, इसे मैं क्या करता हूँ, थोड़ी देर के लिए डेसिमल में कन्वर्ट कर देता हूँ बच्चों, ठीक है। तो थ्री बाई फाइव और, और ये नेक्स्ट जो उसके नीचे जो आपको जो दिख रहा है आ, ये जो नेक्स्ट है फोर बाई फाइव, ये दोनों ही नंबर आपके पास अभी ये तो रैशनल फॉर्म में है। अब ये जो रैशनल फॉर्म में है बच्चों, इसे क्या करोगे, डेसिमल फॉर्म में कन्वर्ट कर दो। क्यों? ताकि भाई जो हमारी जो कैलकुलेशन है, जो हम करना चाह रहे हैं, वो हम लोग इजीली कर ले बच्चे इसके लिए। तो जब आप इसे डिवाइड करोगे, थ्री को फाइव से डिवाइड करोगे, ठीक है, कुछ इस तरह से डिवाइड आप लोग करते हो करोगे तो ये प्रॉपर डिवाइड नहीं होगा, जीरो लगाओगे, डेसिमल लगाओगे, और सिक्स टाइम आप कह सकते हो कि सर ये जीरो लगाने के बाद यहाँ पे थर्टी हो गया, यानी कि जीरो पॉइंट सिक्स आपके पास रिजल्ट आ जाएगा फर्स्ट का।
ठीक है, मैंने इसे क्या किया, डेसिमल में कन्वर्ट कर दिया। नेक्स्ट अगर इसकी बात करें भाई तो इसके भी, इसे भी डिवाइड कर लो भाई फोर को भी, ठीक है। तो यहाँ पे यहाँ पे भी जीरो लगा लेता हूँ, डिवाइड नहीं हुआ, डेसिमल लगा दिया ताकि मैं जीरो लगा सकूं। अब मैं क्या कर रहा हूँ, फाइव से डिवाइड करूं, तो आप कहोगे सर फाइव के टेबल में एट टाइम्स में फोर्टी होता है, तो ये सॉल्व हो गया, यानी कि मेरे पास ये क्या आ गया, जीरो पॉइंट एट आ गया, ठीक है। यहाँ पे जीरो पॉइंट सिक्स आया था, या जीरो पॉइंट एट आ गया था। अब मैं इसे क्या करूंगा, एक नंबर लाइन में बच्चों, नंबर लाइन में इसे प्लॉट कर दूंगा ताकि भाई मैं क्वेश्चन सॉल्व कर सकूं। सपोज यहाँ पे जीरो है भाई, ठीक है, यहाँ पे क्या है हमारे पास जीरो है, उसके पास आ, उसके बाद मैं सपोज कर लिया तो यहाँ पे हमारे पास जीरो पॉइंट वन है, उसके बाद ये जीरो पॉइंट टू है, उसके बाद जीरो पॉइंट थ्री है, ठीक है, और आगे बढ़ूंगा तो नेक्स्ट हमारे पास जीरो पॉइंट फोर हो जाएगा, फिर नेक्स्ट आगे बढ़ूंगा बच्चों तो जीरो पॉइंट फाइव आ जाएगा, फिर नेक्स्ट और आगे जाऊंगा जीरो पॉइंट सिक्स हो गया, फिर हमारे पास जीरो पॉइंट सेवन हो जाएगा, ठीक है। अब यहाँ पे नीचे की जगह मैं ऊपर लिख देता हूँ जीरो पॉइंट एट हो जाएगा, और आगे जाके आपके पास जीरो पॉइंट नाइन, देखो नीचे लिख दिया है मैंने जीरो पॉइंट नाइन। अब कहोगे sir ten point zero point ten, zero point ten लिखने की हमें जरूरत नहीं होती, कहीं लिखने लग जाओ कि जीरो पॉइंट टेन ये लिखने की जरूरत नहीं होती बच्चे, बल्कि इससे क्या होता है नेक्स्ट जो हो जाएगा आपका, ये जीरो था, अब ये क्या होगा, ये वन कंप्लीट नंबर आ जाएगा आपके पास, ठीक है। तो ये मैंने क्या किया, डेसिमल का एक नंबर लाइन आपके सामने ड्रॉ करके दिखा दिया। अच्छा, अब ये देखो आपके पास जो नंबर वन है ये कौन सी पोजीशन पे आता है, तो आप देखोगे 0.6 है। 0.6 का मतलब ये हुआ बच्चों कि ये जो पॉइंट है फर्स्ट पॉइंट, यानी कि इस लोकेशन है इसकी, यहां पर इसकी ये पॉइंट आ रहा है, ये आपके पास क्या है नंबर वन है, छोटा छोटा लिख रहा हूं, ये नंबर वन है, ठीक है, यानी कि थ्री बाई, या फिर लिख सकते हो थ्री बाई फाइव की लोकेशन यहां पर है। अच्छा, अब उसके बाद देखो फोर बाई फाइव यानी कि नंबर टू है, इसकी लोकेशन की बात करूं तो इसकी लोकेशन हमारे पास यहां पे आ रही है, ठीक है। ये जो मैं रेड बना रहा हूं, एक सर्कल ड्रॉ कर देता हूं, ज्यादा क्लियर हो जाएगा। ये जो है हमारे पास, ये क्या है नंबर टू है हमारे पास। नंबर टू का मतलब क्या है कि कह सकते हो सर ये फोर बाई फाइव का जो प्लेस होगी वो यहाँ पे होगी। अब इसके बीच के जितने भी नंबर होंगे, इस बीच में जितने भी नंबर आपके पास आ रहे हैं वो सबके सब क्या है, इसके बीच वाले नंबर हो गए, जीरो पॉइंट सिक्स से लेकर के जीरो पॉइंट एट तक के। अच्छा, अब सोचोगे सर ये कैसे फाइंड आउट करें, तो कोई बच्चा कोई बच्चा कहेंगे सर ये तो हमें एक तो में दिख रहा है सर, क्या जीरो पॉइंट सेवन, बिल्कुल क्लियर आपको दिख रहा है कि जीरो पॉइंट सेवन एक नंबर हो गया, ठीक है। अच्छा, अब ये जो नंबर है जीरो पॉइंट सेवन, एक्चुअली बच्चों ये जो नंबर है आपके पास ये किस किस फॉर्म में है, ये है डेसिमल फॉर्म में, लेकिन हमसे आंसर जो बोला गया है कि रैशनल नंबर की फॉर्म में निकाल के देना, डेसिमल में नहीं। तो 0.7 को मैं रैशनल में कन्वर्ट करने के लिए इस डेसिमल को रिमूव कर देता हूं। तो मैं रिमूव करने के लिए मुझे क्या करना होगा, नीचे 10 लिखना होगा, ठीक है। तो एक नंबर तो आप कह सकते हो कि एक नंबर एक आंसर आपके पास सेवन बाई टेन आ गया, ठीक है। लेकिन आपसे एक नहीं दो पूछे गए हैं, कोई बात नहीं, आप कितने भी पूछ लो भाई, सारे आंसर आप निकाल सकते हो। तो 0.6 है, उसके बाद अगर नेक्स्ट निकालूं बच्चों 0.6 के बाद नेक्स्ट क्या होगा, इसके अगला जो होता है, अगला आपके पास होगा 0.61 हो जाएगा। उसके बाद नेक्स्ट क्या होगा, 0.62 हो जाएगा। उसके बाद नेक्स्ट क्या होगा, 0.0.63 हो जाएगा। इस तरह से फर्दर आप बहुत सारे निकाल सकते हो, जितने मर्जी उतने निकाल लो। लेकिन इस क्वेश्चन में जो क्वेश्चन आपने मुझे भेजा है, आपने बोला कि सर मुझे फाइव रैशनल नंबर निकाल के दीजिए, ठीक है, ठीक है, फाइव बोला है ना, चलो कोई बात नहीं, 0.61, 0.62, 0.63, उसके बाद नेक्स्ट लिख सकता हूँ 0.64, 0.65, बस इतना ही निकालूंगा मैं, ज्यादा नहीं निकालूंगा। और ये सारे के सारे जो मैंने फॉर्म दिए बच्चों, आपको डेसिमल नंबर के फॉर्म में दिए हैं, लेकिन जो क्वेश्चन में आपसे बोला गया कि आपको डेसिमल नंबर में नहीं लिखना है भाई, फ्रैक्शनल नंबर में लिखना है, तो ठीक है भाई। अब मैं ये जो आ, सबसे पहले जीरो पॉइंट ये जीरो पॉइंट सिक्स वन है, सिक्स वन है बच्चों, इसे जब मैं कन्वर्ट करूंगा रैशनल फॉर्म में तो 61 डिवाइड बाई 100 आ जाएगा। उसके बाद 0.62 जो है बच्चों, इसे कन्वर्ट करूंगा तो 62 डिवाइड बाई 100 हो जाएगा। उसके बाद नेक्स्ट कर, कर करूं मैं 0.63 को, तो ये हमारे पास 63 डिवाइड बाई 100 हो जाएगा। उसके बाद नेक्स्ट जो आपके पास जीरो पॉइंट, यहाँ पे लिख लेता हूँ 0.64 की अगर बात करें तो जब मैं इसे कन्वर्ट करूंगा बच्चों तो ये 64 डिवाइड बाई 100 आ जाएगा। उसके बाद 0.65 को अगर कन्वर्ट करूं तो ये आपके पास 65 डिवाइड बाई 100 होगा। इस तरह से आप जितने चाहो उतने नंबर निकाल सकते हो, लेकिन क्वेश्चन में 5 बोला गया है कि 5 रैशनल नंबर निकालने, तो सिर्फ मैं 5 ही सॉल्व कर रहा हूं यहाँ पे, ठीक है। तो I hope आपको ये कॉन्सेप्ट समझ में आ गया होगा कि नंबर लाइन का कॉन्सेप्ट भी क्लियर हो गया होगा। इसके साथ साथ किस तरह से रैशनल नंबर को डेसिमल नंबर में कन्वर्ट करते हैं, डेसिमल को रैशनल में कैसे कन्वर्ट करते हैं, ये भी क्लियर हो गया होगा, ठीक है। और ये रैशनल नंबर एक्चुअली होता क्या है, इसका भी कॉन्सेप्ट क्लियर हो गया होगा, ठीक है। तो अगर क्वेश्चन क्लियर हो गया बच्चे तो यस बोलो, समझ में आ गया तो, अदरवाइज कहीं पे भी कोई डाउट है, नहीं समझ में आया कोई भी स्टेप तो पूछ सकते हो। कहीं पे कोई डाउट है तो भाई बताओ, कहीं पे कोई डाउट है बच्चे तो पूछो। अब ज्यादा लंबी क्लास नहीं कर पाऊंगा, एक क्वेश्चन और ले सकता हूं किसी एक बच्चे का, ठीक है। तो पहले ये बताओ क्वेश्चन क्लियर हुआ या नहीं हुआ, क्वेश्चन क्लियर हुआ या नहीं हुआ जल्दी से बताओ। आंसर नहीं आया भाई, रिप्लाई नहीं किया आप लोगों ने मुझे। क्वेश्चन क्लियर हुआ या नहीं हुआ? एक बच्चे ने कह दिया यस सर क्लियर हो गया, ठीक है। बाकी बताओ भाई क्वेश्चन क्लियर हुआ? अभी कमेंट में लिखो बच्चे, अगर क्लियर होता है तो यस लिखो, अगर क्लियर नहीं हो पा रहा है तो जहां पे जिस स्टेप में प्रॉब्लम आ रही है वो स्टेप बता सकते हो, सर हमें यहाँ से समझ में नहीं आ रहा, मैं यहाँ से बता दीजिए तो मैं रिपीट करूंगा। अच्छा, but in our the books dominate. अब देखो, अब मैं ये नहीं कर रहा कि सिर्फ ये पांच आंसर यही है बच्चे, इसमें बहुत सारे निकाल सकते हो आप लोग, ठीक है, इसमें बहुत सारे निकाल सकते हो। इसमें तो देखो 0.6 से लेकर के 0.8 के बीच में एन नंबर ऑफ निकाल सकते हो, मतलब बहुत सारे आप रिजल्ट निकाल सकते हो। ये तो मैंने बस एक आपको एक तरीका बताया कि इस तरह से निकाल सकते हो, अच्छा ठीक है, आ, ये कुछ और लिख रहे हैं बच्चे, क्वेश्चन टाइप करो अब नेक्स्ट। अच्छा एक क्वेश्चन टाइप किया हुआ है ऊपर, उस क्वेश्चन को ले सकता हूं मैं। क्वेश्चन ये, express the following in P by Q form. अच्छा डेसिमल नंबर की फॉर्म में आपने दे रखा है और कह रहा है कि पी बाई क्यू की फॉर्म में, तो क्या लिखा है, फर्स्ट लिख रखा है zero point four seven dash seven and, अच्छा पहले दे रखा है जीरो पॉइंट फोर सेवन ये नंबर है, उसके बाद क्या लिख रहे हो seven and two, seven and two क्या मतलब, ये क्वेश्चन क्लियर नहीं हुआ बच्चे, क्या पूछना चाह रहे हो। वीरेंद्र नेगी की आईडी से है ये क्वेश्चन, और क्वेश्चन पूछा जा रहा है कि express the following in P by Q form, ठीक है। उसके बाद शायद ये फर्स्ट और सेकंड, अच्छा ठीक है ठीक है क्लियर हो गया, फर्स्ट और सेकंड पार्ट है इस क्वेश्चन के अंदर। फर्स्ट पार्ट में बोल रहे हो जीरो पॉइंट फोर सेवन है फर्स्ट, ठीक है, और सेकंड शायद बताना चाह रहे हो एंड अब डैश अबव, क्वेश्चन क्लियर नहीं हो रहा बच्चे, क्या टाइप कर रहे हो, क्वेश्चन में कोई टाइपिंग गड़बड़ है, कंफ्यूजन है क्वेश्चन में, मुझे क्वेश्चन क्लियर नहीं हो रहा, ठीक है, तो इन्फॉर्मेशन प्रॉपर तरीके से नहीं है, इस वजह से क्वेश्चन नहीं ले रहा हूँ। अच्छा ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन कोई और बच्चा पूछना चाहता है पूछो, एक लास्ट क्वेश्चन और ले लेता हूँ आज का, फिर क्लास को वाइंड अप करेंगे। किसी बच्चे को कुछ पूछना है बच्चे तो पूछो, अदरवाइज क्लास वाइंड अप करेंगे। क्वेश्चन बच्चे इसलिए पिक नहीं किया मैंने आपका कि भाई इसमें थोड़ा क्लियर नहीं हो रहा मुझे इन्फॉर्मेशन, फिर भी जितना क्लियर हो रहा है उस हिसाब से बता देता हूँ। 0.47 सपोज कर लो ये क्वेश्चन है, एक एग्जांपल लेके चल रहा हूं मैं कि अगर आप ये, क्योंकि क्वेश्चन मुझे थोड़ा क्लियर नहीं हुआ क्या पूछना चाह रहे हो, तो मुझे जितना क्लियर हो रहा है कि ये 0.47 है। अगर ये डेसिमल नंबर है और इसे पी बाई क्यू की पी बाई क्यू की फॉर्म में अगर इसे कन्वर्ट करना है मुझे, सपोज कर लो, ठीक है, तो इसके लिए क्या करना है बच्चों, जैसे कि आपने ये क्वेश्चन दिया है कि zero point four zero point four seven है, एक मिनट, जीरो पॉइंट फोर सेवन है, ठीक है। अगर क्वेश्चन ये होता है, एक एग्जांपल ले रहा हूं मैं कि जीरो पॉइंट फोर सेवन ये आपके पास एक डेसिमल नंबर है, ठीक है, ये क्या है, डेसिमल नंबर की फॉर्म में आपने दे दिया कि सर हमारे पास ये डेसिमल, एक मिनट एक मिनट एक मिनट एक मिनट एक मिनट, थोड़ा सा साफ से लिख लेते हैं कि ये हमारे पास ये डेसिमल नंबर है। अच्छा, और डेसिमल नंबर को सर हमें कन्वर्ट करके बता दीजिए पी बाई क्यू की फॉर्म में, पी बाई क्यू की फॉर्म लिख दें, ठीक है, या फिर आपको रैशनल नंबर लिख दें, ठीक है, या फिर आपको बोल दें कि फ्रैक्शन में कन्वर्ट कर दो, इन सब की मीनिंग सेम ही होती है बच्चों। रैशनल नंबर बोल दें या फिर फ्रैक्शन बोल दें या पी बाई क्यू की फॉर्म कर दें, मीनिंग सबकी सेम ही है। तो अगर मुझे सपोज कर लो ये क्वेश्चन होता है बच्चों, तो इसके लिए मुझे सॉल्व करने के लिए क्या करना होता कि जो 0.47 है, जो डेसिमल नंबर आप देख रहे हो, इसे यहाँ पे डेसिमल को रिमूव करोगे सबसे पहले। तो जब डेसिमल रिमूव करोगे तो डेसिमल के बाद टू प्लेस है, यानी कि टू टाइम्स जीरो लगाओगे और वन, ठीक है, ये आएगा आपके पास, बस हो गया हमारे पास कन्वर्ट ये, ठीक है, यानी कि ये क्या हुआ, पी बाई क्यू की फॉर्म में आ गया, यानी ये कह सकते हो कि ये रैशनल नंबर हमारा बन चुका है। हाँ, अगर ये डिवाइड हो रहा होता किसी भी टेबल से दोनों नंबर, तो हम इसे सिंप्लीफाई भी कर सकते थे बच्चे, बट अब मैं अभी यहाँ सिंप्लीफाई नहीं कर रहा हूँ, क्योंकि ये इसलिए क्योंकि ये 47 और 100 किसी भी टेबल में नहीं आते। अगर कुछ और नंबर होता जहाँ सिंप्लीफिकेशन हो सकती थी तो हम लोग इसको क्या करते हैं, सिंप्लीफाई करते बच्चों, ठीक है। तो चलो फिर आज की क्लास फिर यही वाइंड अप करता हूँ।
कोई और बच्चा कुछ पूछना? Seven dash mean seven repeating again and again. अच्छा सेवन, अच्छा सेवन डैश का मतलब कह रहे हो कि सेवन रिपीट हो रहा है बार बार, ठीक है, यानी कि ये कहना ये चाह रहे हो ना कि सर ये four point seven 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 dash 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 ये बोलना चाह रहे हो, कोई बात नहीं बच्चे, तो इसके लिए तो और भी इजी हो गया। इसकी मीनिंग हमारे पास ये हो गई कि जब भी डेसिमल के बाद आपके पास फाइव से ज्यादा आता है तो हमने उसके जैसे ये फाइव से ज्यादा आ रहा है तो इस वाले को आप क्या कर सकते हो, इसको एट कंसीडर कर सकते हो, यानी कि इसे आप क्या लिख सकते हो, फोर पॉइंट सेवन एट लिख सकते हो बच्चों। क्यों? क्योंकि ये फाइव से, इसका जो प्रीवियस टर्म नेक्स्ट टर्म जो है वो फाइव से ज्यादा आ रहा है, तो अभी आप क्या करोगे, सेवन को कन्वर्ट करके मैंने क्या लिख दिया, एट में कन्वर्ट कर दिया बच्चों। तो ये हमारे पास फ्लेक्सिबिलिटी होती है कि हम अपनी तरफ से ये कर सकते हैं। यानी कि अब ये जो आपके पास है इसको जब कन्वर्ट करोगे, ये जो क्वेश्चन, यानी कि क्वेश्चन ये कहना चाह रहे थे कि seven point four point zero point four seven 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 इस तरह से चलता जा रहा है, ठीक है। तो अब इसे हम इस तरह भी लिख सकते हैं, जीरो पॉइंट फोर एट लिख रहा हूं मैं। क्यों लिख रहा हूं? क्योंकि ये जो नेक्स्ट है इसके बाद नेक्स्ट जो प्लेस है इस पे अगर देखोगे तो ये फाइव से ज्यादा आ रहा है। जब भी फाइव से फाइव या फाइव से ज्यादा आ जाए तो आप इसे इंक्रीज कर सकते हो। तो मैंने इसे क्या किया, जीरो पॉइंट फोर एट कर दिया। एक मिनट एक मिनट, फोर एट नहीं होगा, हाँ ठीक है ठीक है, फोर एट ही हो जाएगा, ठीक है, सेवन है तो फोर एट हो जाएगा, ठीक है। इस स्टेप पे आप मैंने इसको क्या किया, इंक्रीज कर लिया। ये यहाँ पे ये थोड़ा चेंज कर लो, ये आपके पास जीरो पॉइंट फोर सेवन था, ठीक है, हाँ तो फोर एट हो गया आपके पास, बस इसे कन्वर्ट कर लो, यानी कि ये फोर्टी एट डिवाइड बाय आपके पास आंसर आ जाएगा, ठीक है। अब यहां से इसको फर्दर आप देखो, अब ये जो फोर्टी एट बाई हंड्रेड है बच्चों, इसको आप लोग क्या कर सकते हो, सिंप्लीफाई कर सकते हो। जैसे ये मैं यहाँ लिख करके सॉल्व कर रहा हूँ कि टू के टेबल से दोनों डिवाइड होंगे, ये ट्वेंटी फोर हो गया, ये फिफ्टी हो गया, ठीक है, हो गया। इसे और सिंप्लीफाई कर सकते हो, ये ट्वेल्व हो गया, और इसे करोगे ट्वेंटी फाइव हो गया, बस अब इतना ही करो, बाकी करोगे तो डेसिमल नंबर चला जाएगा। यानी कि जब आप इसने सिंप्लीफाई किया तो ये ट्वेल्व बाय ट्वेंटी फाइव हो गया। क्यों? वो इसलिए हो गया बच्चों कि ये फोर्टी एट और हंड्रेड जो है ये टू के टेबल में आ रहा था, यानी कि किसी कॉमन टेबल में दोनों चीजें आ रही थी, तो आपने इसे सिंप्लीफाई कर लिया, ठीक है। तो इस तरह से इस क्वेश्चन को सॉल्व कर सकते हो। तो ठीक है बच्चों, फिर अब मैं यहाँ पे क्लास ओवर कर रहा हूँ, आज की क्लास इतना ही रखते हैं, ठीक है। तो नेक्स्ट डे मिलते हैं, नेक्स्ट यानी कल सुबह छह बजे मिलते हैं। तो जो भी आपके क्वेश्चन है उसे आप यहाँ पे टाइप कर सकते हो, और खासतौर पर जो बच्चे ज्योमेट्री बेस्ड क्वेश्चन पूछना चाह रहे हैं या फिर किसी थ्योरम में डायग्राम बेस्ड क्वेश्चन है बच्चे, तो उन बच्चों को ये कहूंगा भाई कि आप लोग मुझे Instagram पे या फिर Telegram पे कहीं पे भी मुझे ज्वाइन कर सकते हो, मेरे साथ जुड़ सकते हो, और वहां पे अपने ये जो पिक्चर वगैरह है, पिक्चर मुझे सेंड कर दो, ठीक है। जब आप पिक्चर सेंड कर दोगे तो मुझे आइडिया लग जाएगा कि आप पूछना क्या चाह रहे हो, क्योंकि कुछ क्वेश्चन ऐसे होते हैं जहां बिना पिक्चर के समझाना थोड़ा सा मुश्किल है, ठीक है। तो ठीक है बच्चों, तो मैं अब ये क्लास वाइंड अप कर रहा हूं, आज के लिए इतना ही रखते हैं, मिलते हैं कल सुबह छह बजे, ठीक है। अभी के लिए बाय बच्चों।